मित्रों कच्छुआ पालने से कौन सा लाभ मिलता है या कौन सा चमतकार होता है? और हमारे धर्म ग्रंथों में इसका जिक्र क्यों किया गया है? मित्रों आपने अपने गाउं में या किसी सगे सम्बंधियों के यहां जरूर देखा होगा कि बहुत से लोग अपने घरों में छोटा सा तंकी बनाकर या छोटा तालाब बनाकर कच्छुआ पालते हैं मित्रों कच्छुआ जिसे संस्कृत में कच्छप कहा जाता है भारतिय संस्कृती और धर्म में विशेश महत्व रखता है इसे भगवान विश्णों के अवतारों में से एक माना जाता है, विशेश रूप से कच्छप अवतार. इसके अलावा कच्छुए को शांती स्थिर्ता और दीर्ग कालिक्ता का प्रतीक माना जाता है. मित्रों सबसे पहले जानते हैं कच्छुए पालने के धार्मिक महत्व के बारे में. कच्छुए का प्रमुख धार्मिक संदर्भ भगवान विश्णु के कच्छप अवतार से है. यह कथा समुद्र मन्थन से जुड़ी है, जहां भगवान विश्णु ने कच्छुए का रू माना जाता है. मित्रों हिंदु धर्म में कच्छुए को स्थिर्ता और शांती का प्रतीक माना जाता है. इसे घर में रखने से घर में सुक शांती और समरिध्धी का वास होता है. जोतिश के अनुसार कच्छुए घर में रखने से नकारात्मक उर्जा का प्रभाव कम होता ह इसे वास्तु के अनुसार भी शुभ माना गया है। और व्यक्ति हमेशा प्रसंद रहता है। मित्रो कच्वा अपने घर में रखने से धन और समरिध्धी में व्रिध्धी होती है। इसे लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, जो की समरिध्धी और भाग्य का देवी है। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती हैं। मित्रों कच्छुए के साथ रहने से व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य में सुधार में होता है। इसकी देख भाल करने से व्यक्ति में जिम्मेदारी और सहानु भूती का विकास होता है। इस प्रकार व्यक्ति अपने जीवन की जिम्मेदारियों को समझता है और अपने लक्षे की तरफ आगे बढ़ता है। मित्रों कच्छुए को पालने से घर में सकारात्मक उर्जा का संचार होता है जिससे परिवार के सदस्यों के बीच संबंध मजबूत होते हैं। यह प्रेम और सामनजस्य का प्रतीक है। आपके घर में हमेशा एक्ता बनी रहती है। आप अपने परिवार के साथ खुशाली का जीवन जी रहे होते हैं। मित्रो कच्छुआ तंत्र मंत्र में भी महत्वपून स्थान रखता है। इसे तंत्र साधना में विशेश रूप से उप्योग किया जाता है। लेकिन मित्रों कोशिश करना चाहिए कि इन सभी बातों से आपको हमेशा दूरी बना कर रखना चाहिए। इस प्रकार की क्रिया से आपको बहुत तरह के नुकसान हो सकते हैं। मित्रों इस प्रकार से कच्छुआ पालने के धार्मिक, आध्यात्मिक और मानसिक लाब अत्यधिक महत्वपूर्ण है यह न केवल एक पालतु जानवर के रूप में बलकि एक साधना के साधन के रूप में भी काम करता है इसके द्वारा व्यक्ति, शांती, सम्रिध्धी और अच्छे संबंधों का अनुभव कर सकता है इस प्रकार कच्छुआ पालना एक सार्थक और लाभकारी अनुभव हो सकता है मित्रो यदि आप कच्छुआ पालने का निर्ने लेते हैं तो इसके लाभों का अनुभव करें और अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव लाएं मित्रो हमें उम्मीद है यह जानकारी आपको जरूर पसंदाई होगी धन्यवाद